अब आप देख रहे हैं मारा चैनल पेपर है करतो आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वीजिए थर्ड यर वालों के लिए जुलोजी का फस्ट पेपर है लगतर हमारे चैनल की मादिम से आप लोगों को leading two and notes important treatment questionнем सापको provides कराई जाती हैं व्यसी में फ़स्ट याप का फिजिक्स है केमिस्ट्री ऐ जैजूलोजी वॉटनी है मैतमाट्रिक्स है सभी की किलासिव लगतर होती हैं तो आज का जो हमारा टॉप एक रहने वाला है वन की यह हमारे जो छूहे होते हैं किस तरह से यह हमारी खेति को कपड़ों को घर में और वी जो होते हैं। वर्ड जो गड़ होता है तो इस तरीके से चुए जो होते हैं आंट कर और सं रचना इस टेक्टर की आधार पर लिश्विल वर्गों में डिवाइड किया गया है तो हमारे जो टॉपिक है चूहों के प्रकार इभम नियंतर के तरीके टाईपस आफ रेड यायनी के प्रकारैं तो चूहे होते हैं लगातारिये किसांड को तो हमारे घर में फैक्टरीज में बिभिन बिभिन जगह पर जहां पर को सामगरी उत्पन होती है वहां पर ये कुछ नो कुछ निक्सान कुछ नो कुछ हाम जरूर पहुंचाते हैं इन्हें तीन सेलियों में वाटा गया है घरे लू चूहे खेतों में रहने वाले घर और खे प्रजाती है इसकी बैडे कूट चूहा घरेलू घृत नौर्मल बात है ये तो सब गरां में दिखने को लगबाग मिलते हैं रेट्स रेट्स के नाम से जानते हैं ये बिल का निर्मार करते हैं बिल में रहते हैं इनका रंग भूरा और पूँच लंबी होती है ये चुहे आपने देखे हैं घर में होते हैं जाता घरी चुहा में पक्के मकानों में कम होते हैं लेकिन जो कच्छे मकान होते हैं विदाव जोटो फांनों तथा खेतों में रहता है थीक है दौनों जगह forgiven estas oh knot Ah पूंच चोती और रंग दा करें तो घरीलू चुओं से थोड़े बड़े हो ते हैं करिते ह ooh जालाकि है दोनों चभी रहता है और खेटों भी रहता है लेकिन कुछ sizes में the principal होता है फिर आता है तीसरा जो होता है छोटी पूंच वाला चूहा अब छोटी पूंच वाला जो चूहा होता है यह पाया जाता है ज्यादा तर बगीचे में मिलेगा लॉन में मिलेगा इसकी पूंच जो होती है वो छोटी होती है अपेच्चाकरत इसलिए इसका नाम छोटी पू गर्विल रेट्स जो होते हैं यह अलग थोड़ी इनकी जो इस्टक्चर होती है कुछ अलग टाइप की होती है जैसे पूंच जो इनकी जो चुहे होते हैं जो भारती गर्विल चुहे होते हैं ज्यादा तर जंगलों में पाई जाते हैं और यह कूदने में बहुत ही एक्टि करते हैं कि इन चूहों को किस किस तरीके से नियंत्रित किया जा सकता है तो देखें नियंत्र के जो तरीके हैं वो हैं जाल या ट्रैप ठीक है या तो जाल का यूज करें या फिर ट्रैप का यूज करें तो ट्रैप जो होता है देखें ट्रैप एक ऐसी मेकैनिज्म है कि ट्रै यूटाइब का लगा होता है जो चूओं के पैरों को इसके बॉड्य को चिपका लेता है अपने आप में चूओं दूसरी होती है जाल जाल यानि चूओं को पकड़ने के लिए घर में पिंज्रे आदी का यूज करते हैं तो उस विदी से भी चूओं को पकड़ा जा सकता है करतेशने के बाद में आ आजाता है वाई अल्ट्रास्निक यो के पर आभी चुहें पकड़े जा सकते हैं अल्टासॉनिक जो होती है वो चुहों को अपनी और आकर्षित करती हैं और उन्हें बहां पर कैद करके रखती है फिर इन्हें कहीं बहार दूसरी जगह छोड़ दिया जाता है इस विधी में चुहों को कोई हानी नहीं पहुंचती है नेक्स्ट मेथाड आती है जैविक नियंतर्ड और गेनिक कंट्रोल की अगर बात करें तो जैविक नियंतर्ड में खेतों में चुहों को सांप मार देते हैं सांप नेवला एबम उनके पच्छी चुहों को अपना भोजन बना लेते हैं बहुत सारे सांप होते हैं पच्छी आपना बोजन बनाते हैं अगर लासाइन कटकि नियंत्रन की बात करồng हैं जो आपका रेपलेंट होता है और आपका एक अट्रेक्टेंट होता है यह कैमिकल्स हैं जो चूहों को मारने के लिए काम आते हैं अब संबर्धन नियंत्रण की अगर हम बात करते हैं इसका जो संबर्धन नियंत्रण है वो कि संबर्धन नियंत्रण जो होता है संबर्धन नियंत्रण फसलों की बुआई तथा कटाई अब फसल जो होती है जिसे किसान खेत में बोता है उसे काटता है उसके सामय में परिवर्तन तथा भंडार को परिवर्तित करके नियंत्रण किया जा सकता है माल ल जगह पर रखना चाहिए ज़्यादा लंबे समय तक एक जगह रखी रहेगी तो उसमें चुगे पनब जाएंगे अगर उनके इस्टोरेज की बात करें भंडार ग्रहों की बात करें तो परिवातन करके उसमें जगह स्टोर किया जाए अनाज को तो वहां से विचुगों की हानी से यह बच सकते हैं लगातार हमारे चैनल के माधिम से आप लोगों को जो वीडियो प्रवाइट कराई जाती हैं बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होती हैं नोट्स जिन स्टूरेंट्स को चाहिए डिस्क्रिप